हेलो फ्रेंड्स, आज राखी के अवसर पर मैं आप लोग के साथ दो तरह की मिठाई की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैं बना रही हूँ दो कलर की बर्फ़ी। तो उसके लिए मैंने कढ़ाई में बिना तेल के ये एक कप मूंगफली लिया था, उसको रोस्ट कर रही हूँ। मूंगफली को मैं अच्छे से रोस्ट कर लूँगी और जब ये रोस्ट हो जाएगा तो इसको ठंडा करके इसका छिलका निकाल लेना है और फिर इसको मिक्सी में पीस कर एक इसका पाउडर बना के रख लेना है। तो चलिए ये हो चुका है, तो इसको ठंडा करते हैं। और जब तक ये ठंडा होता है, हम यहाँ पर देखिए बिस्किट लिए हैं, ये बारबन बिस्किट है। इसका मैंने दो पैकेट लिया था, ये करीब बारह बिस्किट था, एक में छः होता है, तो ये बारह बिस्किट था। इसको मैं अच्छे से तोड़ करके और इसका एक फ़ाइन पाउडर बना लूँगी। तो ये देखिए इस सारे बिस्किट को मैंने ऐसे तोड़ लिया था और इसका मैं पाउडर बना के तैयार कर लूँगी। तो चलिए इसको हम सबसे पहले मिक्सी में पीस के तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये पीस लिया है, इसका पाउडर मैंने तैयार कर लिया है और इसमें मैं कोई भी फ्लेवर या चीनी नहीं ऐड करूँगी क्योंकि बिस्किट खुद मीठा है, क्रीम का था और इसमें चीनी भी थी, तो बिस्किट में मैं कुछ भी नहीं ऐड करूँगी। बस इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डालकर इसका एक डो तैयार कर लेना है। इसको हमें लिक्विड नहीं बनाना है, बस अच्छे से गूंद के इसको रेडी कर लेना है कि जब मैं इसको जब मूंगफली के ऊपर उसके पेस्ट के ऊपर इसको फैलाऊंगी तो बस ये आराम से उसके ऊपर स्प्रेड हो जाएगा। तो देखिए थोड़ा थोड़ा चम्मच से मैं दूध डाल रही हूँ, ये कटोरी से डालने पे हो सके ज़्यादा पड़ जाए तो इसीलिए मैं चम्मच से थोड़ा थोड़ा दूध डाल कर इसका एक अच्छा सा डो तैयार कर रही हूँ इस तरीके से। तो आप भी इसी तरीके से थोड़ा थोड़ा करके दूध डालिएगा, अगर ज़्यादा डालेंगे तो ये हो सके लिक्विड हो जाए और अच्छा इसका डो बन के तैयार ना हो। तो यहाँ हमारे देखिए इतना सारा दूध बच भी चुका है। तो अब दूध को मैं साइड कर दूंगी और ये देखिए इसी तरीके का हमें डो चाहिए, ये परफेक्ट है और बस ये हो चुका है। देखिए कितना सॉफ्ट है, जब मैं इसको फैलाऊंगी तो ये आराम से फैल जाएगा। तो चलिए इसको अभी हम ढक के साइड में रख लेते हैं और अभी हम आगे का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए मूंगफली को मैंने छील लिया है अच्छे से, इसका छिलके निकाल चुकी हूँ। अब इसको हम मिक्सी में पीस लेंगे और मिक्सी में पीसने का क्या है कि हम इसको एक बार में नहीं चलाएंगे मिक्सी को, हम धीरे धीरे एक एक करके, माने एक एक स्टेप करके इसको हम पीसेंगे, नहीं तो क्या होगा मूंगफली अपना ऑयल छोड़ देगा। तो यहाँ पर देखिए उसको मैंने पीस लिया है मूंगफली को। देखिए इसी तरीके से हमें पीस के एक बढ़िया सा पाउडर इसका तैयार करना है। और अब हम इसके बाद इसमें हम मिलाएंगे दो बड़े चम्मच ये मिल्क पाउडर है। तो अब हम इसमें ये दो बड़े चम्मच मिल्क पाउडर ऐड कर देंगे। आपके पास कोई भी मिल्क पाउडर हो आप उसको इसमें ऐड कर सकते हैं। और इसके बाद हम इसमें मिलाएंगे थोड़ा सा इलायची का पाउडर। आप चाहें तो कुछ भी इसमें और भी ऐड कर सकते हैं अपनी चॉइस के अनुसार, या तो वेनिला एसेंस डाल सकते हैं, रोज़ वाटर डाल सकते हैं, कुछ भी आप डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें सिर्फ इलायची पाउडर ही डालूँगी, इससे इसका अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा। तो बस इस सबको डाल के अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है सबको। तो यहाँ पर देखिए मैंने अच्छे से सारा कुछ मिला लिया, मिल्क पाउडर, मूंगफली और इलायची पाउडर को। अब चलिए हम सिरप तैयार करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पैन चढ़ाया है और उसी कप से जिससे मैंने एक कप मूंगफली लिया था, भर के मैंने चीनी लिया है और उसी कप से तीन चौथाई मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। ये देखिए तीन चौथाई मैंने पानी लिया है और इसमें मैं पानी ऐड कर दूँगी। और पानी ऐड करके इसको मिलाते रहना है, तब तक मिलाते रहना है जब तक कि चीनी अच्छे से घुल ना जाए। और इसका हमें एक या दो तार नहीं बनाना है, इसको तब तक चीनी को करना है जब तक एक चिपचिपी जैसा नहीं हो जाए। यहाँ देखिए ये अब चिपक रहा है, यानी कि ये जो चीनी का घोल है ये अच्छे से तैयार हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तो गैस का फ्लेम बंद करने के बाद ही ये जो पाउडर हमने बना के रखा है इसको हम धीरे-धीरे इसमें ऐड करके करते जाएंगे और मिलाते जाएंगे। गैस का फ्लेम ऑन करके रखने पे इसको डालने से क्या होगा, ये बहुत जल्दी मिल जाएगा और गांठें भी पड़ सकती हैं। तो आप जब भी इसको मिलाइए पाउडर को, तो आप गैस का फ्लेम बंद करके ही मिलाइए, जिससे कि बहुत ही अच्छे तरीके से मिल के हो जाता है। और जब सारा मिल जाएगा उसके बाद हम गैस का फ्लेम ऑन करेंगे। तो यहाँ देखिए मैं इसी तरह से एक एक धीरे धीरे करके पूरा डाल दी हूँ और यहाँ देखिए पूरा अच्छी तरह से ये मिल चुका है। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे। ऑन करने के बाद इसे हमें अब पकाना है। इसे करीब पाँच से छः मिनट तक ये अच्छे से इसको हमें पकाना है, जब तक ये अच्छे से कढ़ाई कढ़ाई ना छोड़ने लगे। तो इसी तरीके से हमें इसको मिलाते हुए इसको हमें पकाते रहना है। ये देखिए मैं जैसे मिला रही हूँ, ये धीरे धीरे पकते जाएगा और अपने आप ये थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे करके कढ़ाई छोड़ने लगेगा। ये देखिए अब ये करीब करीब हो चुका। और इसको देखने के सबसे बड़ा तरी, अच्छा तरीका है कि हम इसको अपनी उंगलियों पर लेकर के इसको हम चेक कर सकते हैं कि अगर थोड़ा सा ये रोल बनने लगता है तो इसका मतलब है कि ये तैयार हो चुका है। तो ये देखिए ये तैयार हो चुका है अच्छे तरीके से। तो अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। प्लेट में मैंने पहले से ही घी लगा के तैयार करके रख लिया है और इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं। यहाँ देखिए मैंने प्लेट में निकाल लिया है और इसको अच्छे से चारों तरफ से इसको हम फैला लेंगे पूरी तरीके से, क्योंकि ये बहुत जल्दी जम जाता है। तो हमें फटाफट इसको हमें फैला लेना है। फैलाकर थोड़ी देर ठंडा कर लेंगे और ठंडा करने के बाद मैंने जो बिस्किट का डो तैयार किया था वो इसको ऊपर हम फैला देंगे। सॉरी फ्रेंड्स, मेरा वो वीडियो स्किप हो गया, पता नहीं कैसे डिलीट हो गया, मैं वो नहीं शूट कर पाई। इसके लिए बहुत बहुत सॉरी है आपसे कि बस कुछ नहीं करना था, इसके ऊपर ही उसको रख के धीरे धीरे करके फैलाते जाना था। आप चाहे तो उसको बेलन की सहायता से भी मैंने फैला दिया था इस तरीके से। और उसके बाद मैंने ऊपर से बादाम जो होता है उसका मैंने पाउडर बना लिया, थोड़ा सा नारियल पाउडर लेके इसके ऊपर मैं डेकोरेट कर दी इस तरीके से।
और अब हम इसको कटिंग करेंगे। आपको जो भी शेप चाहिए उस शेप का आप इसको कट कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैं कट कर रही हूँ। तो मैं स्क्वायर या रेक्टेंगल शेप में मैं इसको कट कर लूँगी और ये आराम से कट रहा है। देखिए कितना सॉफ्ट बना है। ये देखिए परफेक्ट बन के तैयार हो चुका हमारा ये दो कलर का बर्फ़ी। देखिए लग रहा है ना बिल्कुल मार्केट के जैसा, कितना सुंदर कलर होके आया है ये। इस तरीके से देखिए एकदम मार्केट के जैसा लग रहा है। आप भी फ्रेंड आराम से इसको घर में बना सकते हैं और ये खाने में भी बहुत टेस्टी, बहुत अच्छा बना था। यहाँ मैंने सर्व किया है। ये देखिए कितना बढ़िया, कितना खूबसूरत, कितना अच्छा बन के घर में ही मिठाई बन के तैयार हो चुका है। और सिर्फ दो तीन चीज़ों से हमने ये मिठाई बनाई है और ये कितना सारा मिठाई बन चुका है। अब यहाँ सर्व करने के लिए मैंने थोड़ा ही रखा है। तो ये देखिए ऐसा ही मिलता है ना मार्केट में, बिल्कुल जो दो तरह की मिठाई हम लोग लाते हैं मार्केट से। ये देखिए बिल्कुल वैसा ही परफेक्ट बन के तैयार हो, हो गया है। कितना बढ़िया और कितना अच्छा दिख रहा है। तो आप भी ये आराम से घर में बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है। और ये जो ऊपर बिस्किट मैंने डाला था, आप दूसरा भी कोई फ्लेवर हो आप वो भी डाल सकते हैं। आपको जो भी बिस्किट चॉकलेट के अलावा और भी कोई बिस्किट पसंद है तो आप उसका भी पाउडर बना के आप रख सकते हैं। और ये देखिए इस तरीके से मिठाई घर में बनके बिल्कुल परफेक्ट और बढ़िया तैयार हो जाता है। तो चलिए अब हम बनाते हैं NARIYAL KA PEDA। तो उसके लिए मैंने कढ़ाई में डेढ़ चम्मच करीब शुद्ध घी लिया है, उसको मैंने डाल दिया है। घी जब थोड़ा सा मेल्ट हो गया तो ये देखिए उसको अच्छे से मिला लेंगे। तो उसके बाद मैंने ये आधा कप दूध लिया है, वो मैं इसमें डाल दूँगी। दूध डालने के बाद दूध जब खौलने लगेगा उसी समय हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। ये देखिए दूध गर्म हो चुका है अच्छे से, तो हम गैस का फ्लेम को बंद कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है और गैस का फ्लेम बंद करने के बाद मैं इसमें मिला रही हूँ आधा कटोरी ये मिल्क पाउडर है। और मिल्क पाउडर को भी मैं धीरे धीरे एक एक धीरे धीरे करके मिला रही हूँ, एक ही बार नहीं डालेंगे नहीं तो गांठें पड़ सकती हैं। तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके मैं मिल्क पाउडर को मिलाते जा रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से। तो गैस का फ्लेम बंद है और मैं मिल्क पाउडर को इसमें मिला रही हूँ अच्छे से। और, और ये जब मिल्क पाउडर अच्छे से मिल जाएगा तो आगे का प्रोसेस हम स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ देखिए मिल्क पाउडर अच्छे से मिल चुका है दूध में। और तो अब मैं गैस का फ्लेम ऑन कर देती हूँ। तो यहाँ मैंने गैस ऑन कर दिया है और इसको अच्छे से मिलाएंगे। और अब मैंने आधा कटोरी इसमें मैं चीनी का पाउडर डाल रही हूँ। ये देखिए ये मैंने आधा कटोरी मिल्क पाउडर लिया है और आधा कटोरी ही चीनी लिया है। तो अब चीनी को इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जब चीनी भी अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो अब हम क्या करेंगे, आधा कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने नारियल का पाउडर लिया है, तो अब हम उसको भी इसमें ऐड कर देंगे। ये जब अच्छे से चीनी इसमें मिक्स हो जाएगा, मेल्ट हो गया पूरे अच्छे से, क्योंकि चीनी तो पाउडर बनाया था मैंने। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा आधा कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने ये नारियल का बुरादा लिया है, वो मैंने इसमें मिला दिया। अब सबको हमें अच्छे से मिक्स करते जाना है। आप चाहें तो इस समय कोई फूड कलर है आपके पास तो वो भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं फूड कलर नहीं ऐड करूँगी, मुझे वाइट ही बनानी है, तो इसलिए मैं कोई भी फूड कलर इसमें नहीं ऐड कर रही हूँ। आपके पास अगर है तो आप मिला सकते हैं इसमें कोई भी कलर जो भी आपको पसंद हो, लेकिन मैं वाइट ही बना रही हूँ। नारियल का जो मैं पेड़ा बनाऊँगी वो मैं वाइट ही बनाऊँगी। तो इसको भी बस हमें ऐसे ही मिक्स करते जाना है जब तक ये पूरा अच्छे से थिक ना हो जाए। तो यहाँ पर देखिए हमें इसे मिलाते रहना है। तो अब जाके धीरे धीरे थोड़ा सा थिक हो रहा है, क्योंकि चीनी भी था, चीनी ने भी अपना अच्छा खासा पानी छोड़ा था और मिल्क पाउडर भी था। तो इस तरीके से हमें इसको बस मिलाते जाना है। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, पाँच मिनट में ये बस अच्छे से तैयार हो जाता है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा मैंने इलायची का पाउडर भी ऐड कर दिया है फ्लेवर के लिए। तो मैंने कोई कलर नहीं डाला है, मैंने इलायची का पाउडर डाल दिया है। बस उसको मिलाकर अच्छे से हमें इसको और भी अभी थोड़ा देर पकाना है। इसको भी हमें बस उतना ही देर देखना है। हम आगे दिखाऊंगी मैं कि अगर गोली बन के तैयार हो जा रहा है ये, तो आपका ये जो बैटर है ये परफेक्ट हो गया है, पेड़ा बनाने के लिए बिल्कुल रेडी हो गया है। लेकिन अभी हमें इसको पकाना है कुछ देर और, तो हम पकाते रहेंगे इसी तरीके से। तो ये देखिए ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, पाँच से छः मिनट में ये अच्छे से ठीक हो जाएगा, जैसा हमें चाहिए बिल्कुल वैसा ही बन के ये तैयार हो जाएगा। तो अब हमें चेक करना है, तो हम कैसे चेक करेंगे वो मैं यहाँ पर अभी आपको आगे मैं दिखा रही हूँ। तो अभी देख लीजिए, अभी हमें और भी इसको मिलाते रहना है। इस तरीके से हमें पूरा अच्छे से मिलाते रहना है। यहाँ पर देखिए ये बन के तैयार हो चुका है, इसने कढ़ाई भी छोड़ दिया है अच्छे से और ये अब एक जगह जमा हो जा रहा है, यानी कि ये बन के तैयार हो चुका है। ये देखिए परफेक्ट हो गया है ये, इसने कढ़ाई छोड़ दिया है। अब देखिए एक तरह से एकदम पूरा एक बैटर के जैसा ये एकदम गोल हो जा रहा है। तो ये अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं एक गोला बना के दिखा रही हूँ कि देखिए इस तरीके से ये अपने हथेली में लेके देखिए ये हो चुका है बिल्कुल परफेक्ट। तो अब हमें कुछ नहीं करना है, गैस का फ्लेम अब हम बंद कर देंगे और इसको एक प्लेट में निकाल के रख लेंगे। तो गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है और लेकिन थोड़ी देर आप इसको कढ़ाई में ही चलाते रहिए। तो यहाँ पर ये बिल्कुल हो चुका है। तो अब देखिए यहाँ पर मैं अब इसको प्लेट में निकाल ले रही हूँ।
और प्लेट में मैंने घी नहीं लगाया है क्योंकि मुझे फैलाना नहीं है इसमें। बस मैं इसे ऐसे ही कर रही हूँ, चम्मच से कट कर रही हूँ, जिससे ये जल्दी से थोड़ा ठंडा हो जाए। ज़्यादा ठंडा नहीं होने देना है, अगर ये ज़्यादा ठंडा हो जाएगा तो ये जमने लगेगा, तो फिर हम जो शेप चाहते हैं वो शेप ये बन के तैयार नहीं होगा। तो एक दूसरे कटोरी में मैंने थोड़ा सा नारियल का पाउडर लेके रख लिया है। अब देखिए हल्का हल्का गर्म ही है, तभी हमें इसका बनाना है। तो बस थोड़ा सा मैंने पेस्ट उठाया है और हाथ पे इसी तरह लेके रोल करना है, इसी तरीके से पेड़ा जैसा इसको दाब लेना है और एक उंगली के सहायता से मैंने थोड़ा सा प्रेस किया है इस तरीके से। और उसके बाद जो मैंने सूखा नारियल रखा हुआ है उसमें उसको डिप कर देंगे अच्छे से मिला के। और एक जो मैंने डब्बा दिखाया उसमें मैंने नारियल, सॉरी बादाम जो होता है इसको पीस के मैंने रखा था, तो बीच में उसको मैंने डाल दिया है डेकोरेट के लिए। तो इसी तरह से और भी बना रही हूँ मैं, दिखा रही हूँ। देखिए एक ले करके पेड़ा जैसा बनाकर बीच में हल्का सा प्रेस कर देना है एक उंगली से और सूखा नारियल लगाकर इसमें बस वो जो पाउडर मैंने रखा है वो इसमें थोड़ा सा डाल दूँगी बस डेकोरेट के लिए, डेकोरेशन के लिए। इसी तरह मैंने सारे बना के रख लिए। ये देखिए मेरा पेड़ा बन के तैयार हो चुका है बिल्कुल। यहाँ देखिए कितना बढ़िया, कितना अच्छा ये पेड़ा बन के, नारियल का पेड़ा बन के तैयार हो चुका है। लग रहा है ना बिल्कुल मार्केट के जैसा। आपके पास जो भी हो पिस्ता बादाम, उससे भी आप डेकोरेट कर सकते हैं। मैंने यहाँ बादाम को हल्का सा घिस लिया था, तो दरड़ होता है ना, कूट लिया था, वो इसको उससे मैं डेकोरेट कर दी। तो ये देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। अगर आपको आज का मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो, मेरी ये दोनों मिठाई की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो, तो मेरे वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिएगा, मेरे वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो HAPPY Raksha Bandhan आप सभी को। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक बने रहिएगा मेरे साथ। Bye bye, good day, take care friends.